आज हम छोले भटूरे की रेसिपी लेकर आए हैं, जिसको बनाना बेहद आसान है और आप इस तरीके से बनाते हैं तो आसान होने के साथ साथ ये बहुत ही टेस्टी भी बनेगा। हमने तीन टमाटर और प्याज को काट लिया है, लहसुन भी है। कुछ इस तरीके के छोले भटूरे हमारे बनके तैयार होंगे। देखने में लग रहे हैं ना टेस्टी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। यहाँ पे हमने 250 ग्राम छोला ले लिया है, जिसको हमने रात में भिगो लिया था। तीन प्याज है जिसको हमने बारीक काट लिया है। गरम मसाले में यहाँ पे हमारे पास तेजपत्ता है, लौंग है, इलायची है, बड़ी इलायची है, छोटी इलायची है, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर है, लहसुन है, हरी मिर्च है और टमाटर है, जिसको हमने इसी तरह बड़ा बड़ा काट लिया है। कढ़ाई में हम उबालेंगे तो उबालने में ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए हमने इसको कुकर में डाल दिया है और इसी के साथ आलू को भी हमने छील के दो दो टुकड़े में कर लिया है, उसको उबाल लेते हैं। इसको अच्छे से उबाल लेते हैं और तब तक हम भटूरे का आटा लगा लेते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी मैदा ले लिया है। इसको एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाने के लिए हम यहाँ पे चावल का आटे का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और नमक डालने के बाद इसमें हम आटा जो गूँथेंगे उसमें बटर मिल्क का इस्तेमाल करेंगे। बटर मिल्क जो हम घर में मलाई तैयार करते हैं, मलाई में से बटर निकाल लेते हैं, उसका जो मिल्क बचता है बटर मिल्क उसको बोलते हैं। इसके साथ आटा लगाएंगे तो हमारे भटूरे बहुत ही टेस्टी बनेंगे। इसमें खटास नहीं होती है जो बटर मिल्क होता है उसमें। इसके लिए यहाँ पे हम दो चम्मच दही का इस्तेमाल कर रहे हैं और दही के साथ साथ इसको एक्टिवेट होने के लिए थोड़ा सा इसमें हम बेकिंग सोडा डाल देंगे। बेकिंग सोडा बहुत ही कम इस्तेमाल करेंगे, आप देख सकते हैं बिल्कुल एक चुटकी के बराबर बेकिंग सोडा डाल देंगे। दही और सोडा एक साथ मिला के डालते हैं तो भटूरे हमारे अच्छे फूलेंगे और जल्दी ये आटा तैयार हो जाता है। आटा लगा के साइड में रख देते हैं, तब तक हम अपने छोले उबाल के रखे हैं उसको चेक कर लेते हैं। फुल फ्लेम पे एक सीटी लगी, उसके बाद हमने गैस को कम कर दिया था और उसे तीन सीटी लगा लिया है। आप देख सकते हैं आलू कितने अच्छे से बॉयल हो गए, एकदम बिखर गए हैं। आलू को हम अलग कर लेते हैं, छोले भी अच्छे से मैश हो जा रहे हैं। इसमें जो खड़े मसाले हमने ऐड किए थे, जो काफ़ी बड़े जैसे तेज़पत्ता होता है, कुछ छिलके होंगे, इस सबको हम अलग कर लेते हैं। और आलू में से दो आलू रखेंगे, इसको फ्राई करना है, मसाला वाला आलू तैयार करेंगे। बाकी जो आलू हमारे पास है उसको अच्छे से हम मैश कर लेते हैं। और आलू को अच्छे से मैश करके जो हमने छोले तैयार किए हैं उबाल के, उसमें मिला लेंगे। अब पहले छोले को हम अच्छे से कुछ इस तरीके से मिला लेंगे तो जो टमाटर हमने और प्याज काट के इसमें डाला है वो सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और ग्रेवी कुछ हमको अलग से तैयार करने की ज़रूरत नहीं होगी, ना प्याज को भूनना पड़ेगा ना पीसना पड़ेगा। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत टेस्टी बनता है। जल्दी तो बन ही जाता है क्योंकि झंझट नहीं है। और जो आलू हमने दो अलग बचा के रखे हैं, इनको मोटे मोटे टुकड़ों में काट देते हैं कुछ इस तरीके से और इसको हम फ्राई करके भटूरे के साथ सर्व करें। यहाँ पे अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च है, इसको हमने काट लिया है।
और इसको तेल डाल के हम फ्राई कर लेते हैं। पहले आलू को डाल देंगे जीरा डाल के और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देंगे। नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार और डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल देंगे तो नमक अच्छे से चला जाता है आलू में। आलू मसाला हमारा टेस्टी तैयार होता है। इसके बाद थोड़ा सा इसमें आमचूर का पाउडर डाल देते हैं और हरा धनिया डाल के ये हमारे रेडी हो गए हैं आलू मसाला। इनको निकाल लेते हैं, इसको भटूरे के साथ सर्व करेंगे। अब थोड़ा सा कढ़ाई में डालते हैं ऑयल और उसमें डाल देंगे देसी घी एक चम्मच और सरसों तेल भी डालेंगे। आपको पसंद नहीं है तो आप सरसों तेल को स्किप कर सकते हैं। और जीरा डाल के इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे और उसमें प्याज को डाल के फ्राई करेंगे। जो अदरक लहसुन हमने डाला है सब कुछ डाल लेंगे और हरी मिर्च को हम अब निकाल के रख लेंगे। इसको थोड़ा सा नमक और आमचूर का पाउडर मिला के साइड में रख लेते हैं। इसको हम भटूरे के साथ सर्व करेंगे। अब जो प्याज हमारा फ्राई हो गया है इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं और दो चम्मच किचन किंग मसाला का डाल देते हैं। थोड़ा सा आमचूर का पाउडर डाल देंगे और इसको धनिया डाल के थोड़ा सा भून लेते हैं। उसके बाद इसमें दही डालेंगे। दही डालने के टाइम गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे ताकि दही हमारी फटे ना। मसाला भून के रेडी हो गया है। इसमें जो छोले का मिक्स तैयार किए थे आलू के साथ उसको डाल देते हैं। अब थोड़ा सा लास्ट में कसूरी मेथी डाल देंगे। ये हमारा छोला बस उबलने के बाद रेडी हो जाएगा, बहुत ही टेस्टी। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बिना प्याज को फ्राई किए, बिना प्याज को पीसे हम कितना टेस्टी और गाढ़ी एकदम ग्रेवी तैयार किए हैं छोले का। बहुत ही लाजवाब रेसिपी है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। भटूरे फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है और उसमें डाल के कुछ इस तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ही फूले फूले भटूरे हमारे बनके तैयार होंगे। हमने आटा कुछ देर पहले लगा लिया था, लगभग आधा घंटा हो गया है और ये भटूरे हमारे फूले फूले रेडी हो रहे हैं।
हमारे भटूरे रेडी हो गए हैं, इसको हम सर्व करते हैं। ये खाने के लिए तैयार है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।